जय श्री राम। तो क्या हाल चाल है आप सभी के। तो आज मैंने जो देखा उसको देखकर लगा कि सच में इंडियन सिनेमा पीक पर आ रहा है। पिछले हफ्ते कल्कि जिसने सीजीआई और वीएफएक्स के मामले में सारी इंडियन मूवीज को पीछे छोड़ दिया, और इस हफ्ते किल मूवी के मेकर्स ने ये दिखा दिया कि इंडिया में भी जबरदस्त ब्रूटल एक्शन मूवीज बनाई जा सकती हैं। बैक टू बैक दो बढ़िया मूवीज रिलीज होना सिनेमाघरों में ये बहुत ही कम देखा जाता है, पर भाई सच में मजा ही आ गया यार। कल्कि ने भी पैसा वसूल करवाया था और किल मूवी ने भी पैसा वसूल ही करवा दिया। किल मूवी से मुझे जीरो एक्सपेक्टेशन थी, वो इसलिए क्योंकि बॉलीवुड की एक्शन मूवीज में ये लोग हमेशा सब कुछ दिखाने की कोशिश करते हैं। Action, romance, comedy, drama, emotion, flashback सब दिखाने के चक्कर में पिक्चर की ये लोग बैंड बजा देते हैं। पर किल मूवी के मेकर्स ने मूवी के सब्जेक्ट को पकड़ के रखा है। वो जानते हैं कि फालतू की कॉमेडी काम नहीं करने वाली है, ना ही सॉन्ग्स काम करेंगे। मूवी में आपको एक भी सॉन्ग सुनने के लिए नहीं मिलेगा, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि एक्शन मूवीज का जो फ्लो होता है वो खराब हो जाता है। फिल्म की शुरुआत होती है अमृत नाम के कैरेक्टर से, जो एक एनएसजी का कमांडो है। उसका एक बेस्ट फ्रेंड भी है जिसका नाम है विशेष। दोनों ही एनएसजी कमांडोज हैं। दूसरी तरफ है फन्नी और उसके गैंग मेंबर्स। ये लोग हैं पक्के डकैत, जो ट्रेन की बोगी पर कब्जा करके पैसेंजर से सब कुछ लूट कर निकल जाते हैं। लेकिन इस बार जिस ट्रेन में ये लोग डकैती करने आए हैं उसमें अमृत और विशेष भी हैं। फिल्म की स्टोरी लाइन अच्छे से रिवील नहीं कर रहा हूं मैं, मैंने काफी चीजों को छोड़ दिया है ताकि आप लोगों को भी फिल्म में बहुत ज्यादा मजा आए। अब अमृत और फनी की होगी जबरदस्त वाली टक्कर। इससे ज्यादा कुछ भी नहीं बताऊंगा वरना सच में आपका मजा ही खराब हो जाएगा। फिल्म का एक्शन बहुत ही लाजवाब है। फर्स्ट हाफ में जितनी भी एक्शन सीन्स है वो तो अच्छे हैं ही, लेकिन मेकर्स ने सेकंड हाफ के लिए बेहतरीन सीन्स को बचा के रखा होता है। और सेकंड हाफ में होता है ब्रूटैलिटी का नंगा नाच। भाई इतने गजब एक्शन सीन्स, मार काट बहुत ही बढ़िया तरीके से दिखाई गई है। ये बोल सकते हो कि इंडियन सिनेमा में ऐसा कुछ पहली बार बड़े पर्दे पर आप सभी लोग देखोगे, एक्शन और मार काट का कॉम्बो। और बात रही मार काट की, तो वो तो आप सभी ने वेब सीरीज में देखी होंगी अलग लेवल की, जो कि इंडियन सिनेमा में पहले से ही आ चुकी हैं, जैसे कि मिर्जापुर में आप सभी देख सकते हो। पर बड़े पर्दे पर ऐसा कुछ इंडियन सिनेमा की तरफ से पहली बार आ रहा है। इस फिल्म का जो फर्स्ट हाफ है वो भी ग्रिपिंग है और सेकंड हाफ भी ग्रिपिंग है। ये आपकी नजर हटने ही नहीं देगा, स्टार्ट से लेकर एंड तक आपकी नजरें टिकी ही रहेंगी। एक्टर्स की परफॉर्मेंस की बात करूँ तो यार एक नंबर है। लक्ष्य और राघव जुयाल दोनों ने ही बहुत बढ़िया काम किया है, स्पेशली राघव। वैसे तो हमेशा आप सभी ने इनको कॉमेडी और डांस करते हुए देखा होगा, पर किल मूवी में आप सभी इनको देखोगे डकैत के रोल में, और क्या रोल किया है बंदे ने, सही में भाई मजा ही आ गया इसको देखकर। इसकी डायलॉग डिलीवरी, इसका भाई जैसा कैरेक्टर है ना, ये बहुत ही बढ़िया तरीके से किया है इसने। मुझे तो किल काफी पसंद आई, स्टार्ट से लेकर एंड तक एकदम ग्रिपिंग स्क्रीन प्ले है इस फिल्म का। देखो गूज़बम्प्स की तो मैं गारंटी नहीं ले सकता इस फिल्म की, क्योंकि जो बैकग्राउंड स्कोर है फिल्म का वो इतना बढ़िया नहीं था। बस यही पॉइंट इसका हल्का सा वीक है। मेरी तरफ से इस फिल्म को 10 में से 9 स्टार्स, और मैंने 9 इसलिए दिए क्योंकि सही में भाई मेरी आंखें नहीं हटी फिल्म से। जितने भी रिव्यूज हम सभी को देखने के लिए मिल रहे थे, मुझे तो ये भी लग रहा था कि फेक हो सकते हैं, पर जब मैंने फिल्म को खुद देखा तो पता चला भाई नहीं, ये फिल्म सही में ज़बरदस्त है। होप सो कि आप सभी को मेरे आज का रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियंस भी जरूर बताइएगा इस फिल्म को लेकर। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.